जब asur आया हम बिल्कुल भी तैयार नहीं थे। एक low budget show with no famous actors, लेकिन कंटेंट एकदम आग कड़क, जिसके सामने पूरा बॉलीवुड हो गया सरेंडर। अभी सोचो, अंधेरे कमरे में आंख पे काली पट्टी बांध के चुपचाप खड़े हो आप कि तभी अचानक सुनाई देती है गोली की आवाज, और हाँ दोनों हाथ भी बंधे हुए हैं। डर लगेगा कि नहीं? खून में वो क्या बोलते हैं, थ्रिल, एक्साइटमेंट, वो दौड़ने लगेगा ना। बस यही लेवल है voot के नए शो का, जिसने ठीक asur की तरह उड़ा दिए हैं सबके होश। Candy one line review, suspense plus mystery fans को मिलने वाली है जन्नत, रास्ता टू हेवन, ऐसी कहानी जिसके लिए हम बिल्कुल भी नहीं थे तैयार। एक्सपेरिमेंटल सिनेमा है ये, कुछ नया, नॉर्मल से बिल्कुल अलग। मेकर्स ने लिया है एक रिस्क एंड सेफ खेलने की कोशिश बिल्कुल जीरो। तालियां इतने पे ही बजा दो। एक छोटा सा शहर है पहाड़ों की दुनिया में, जहां होने वाले हैं बड़े बड़े कांड। पेड़ पे लटकी मिलती है एक छोटे बच्चे की लाश, शरीर से चाकू हो गया है आर पार। एंट्री होती है पुलिस की, जो प्रेजेंट से पास्ट में जाते हैं इस मर्डर को सुलझाने, एंड शुरुआत होती है स्कूल से, जो शहर में काफी मशहूर है। ना बाबा ना, पढ़ाई के लिए नहीं, स्कूल फेमस है candy के लिए, अरे टॉफी। लेकिन धोखा मत खाना, इसके अंदर है ड्रग्स, वो भी ऐसा जिसके बाद दिमाग बन जाता है डिस्को डांसर। बट इस candy से भी ज्यादा मशहूर एक दूसरी चीज है, वो जिसका कनेक्शन डार्क स्कैरी जंगल से है। मसान नाम का एक राक्षस जिसको देखा किसी ने नहीं, बट उसकी कहानी हर घर में सुनाई जाती है। एक आखिरी प्राणी और है जिसका इंट्रो कराना है काफी जरूरी, ये व्हाइट रैबिट जो नॉर्मल साइज से है काफी बड़ा, एंड candy में ड्रग्स का मास्टरमाइंड यही है, बट इसकी शक्ल दुनिया के सामने नहीं हुई है रिवील। हाँ तो ऊपर वाली चीजों को एक दूसरे से जोड़ने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी थी एक इंटरेस्टिंग कहानी, बट राइटर्स लिटरली खेल गए हैं दिमाग से, because सिर्फ इंटरेस्टिंग नहीं, कहानी है चालाक एंड भयंकर, डर लगेगा भैया। शॉर्ट में बोलूँ तो बस चार पी है जिसपे शो बेसिकली टिका हुआ है, politics, power, police and past. वो हिप्नोटाइज करने वाला हथियार देखा है आपने, बस उसी स्टाइल में स्टोरी सुनाई गई है। नशा हो जाता है इस शो का। अगले एपिसोड में क्या होगा, कैसे होगा, लिटरली मेकर्स के पैर पकड़ के जवाब पूछना चाहते हैं हम बस। आजकल ओटीटी का फैशन है ना, सीजन वन में धीरे धीरे कहानी आगे बढ़ती है एंड फिनाले एपिसोड में सीजन टू के लिए सारे सवालों के जवाब छोड़ दिए जाते हैं। लेकिन candy इस मामले में है सुपर फास्ट, पूरा सीजन तो छोड़ो, एपिसोड वन में ही सब कुछ आपकी आंखों के सामने फेंक दिया जाता है। ट्विस्ट, सस्पेंस, क्लाइमेक्स तीनों की शुरुआत हो जाती है और एपिसोड वन का एंड एक ऐसे सीन के साथ होता है जो सच में हार्ट अटैक देने की पावर रखता है, जोर का झटका। बाप रे बाप, सिनेमेटोग्राफी की तो बात ही मत पूछो, बिल्कुल हॉलीवुड टाइप शोज की क्रिएटिविटी के दर्शन होने वाले हैं। बर्फ के बीच एक काला डरावना जंगल और उसके अंदर नजर आने वाले घिनौने राक्षस जो इंसानों को बना रहे हैं अपना शिकार। ये जो खौफ वाला सेटअप है उसको और ज्यादा एक्सट्रीम बना देता है हॉन्टिंग बैकग्राउंड म्यूजिक। चलो आप खुद ही बता दो, कभी सोचा था दैट किसी खरगोश को देखकर डर लगेगा? नहीं ना, बस यही तो जादू है इस शो के नरेशन का, जो सोचोगे उसका ठीक उल्टा मिलेगा। asur क्यों पसंद आया था? Because उसका कॉन्सेप्ट था काफी हटके एंड एक्टर्स जो थे उस शो में वो एक्टिंग किए थे इतनी कमाल दैट नकली दुनिया भी बन गई थी असली। तो बस candy इन दोनों डिपार्टमेंट में खड़ी है asur के ठीक बगल में। टॉफी के अंदर ड्रग्स, कुछ नया है ये तो, प्लस जंगल का राक्षस जिसको देखा किसी ने नहीं लेकिन जानते सब हैं उसको।
रह गई बात एक्टिंग की तो भैया ये बॉलीवुड की पापा की परियां एंड सरनेम लगा के करियर चलाने वाले रोबोट्स की तरह मशहूर नहीं है, इनका एक्स फैक्टर है टैलेंट। Ronit Roy, Richa Chadha दोनों खड़े हैं एक दूसरे के आमने सामने एंड पब्लिक का जो इमोशनल टच है शो से उसका असली रीजन यही होंगे। इन दोनों के कैरेक्टर्स लिखे गए हैं लेयर बाय लेयर, ऊपर वाली हटती है तो नीचे वाली बाहर आती है। इतने सारे सीक्रेट्स हैं कि कब पॉजिटिव से नेगेटिव और नेगेटिव से पॉजिटिव बन जाएंगे समझ ही नहीं पाओगे। बट यहाँ बाजी मार ली है सपोर्टिंग कास्ट ने, जो लीड एक्टर्स को कर देते हैं अपनी परछाई में खड़ा विद स्ट्रॉन्ग धमाकेदार परफॉर्मेंस। मनु ऋषि एज विधायक जी आपको डराएंगे और खुद से नफरत भी करवाएंगे। शो के पहले सीन से फाइनल क्लाइमेक्स तक ये बंदा जब आता है अपने साथ एक ट्विस्ट लाता है। देन वायु, वो है इस कहानी की धड़कन, सेंटर ऑफ अट्रैक्शन वाला कैरेक्टर है इस बंदे का। चैलेंज है मेरा, विलन होने के बावजूद आप इनसे हेट नहीं कर पाओगे। रीजन परफेक्ट एक्टिंग, जिससे ये बंदा आपको अपना फैन बना लेगा। बट ये एक्टिंग वगैरह सब हो जाता वेस्ट अगर कहानी को लिखा ना गया होता विद तेज दिमाग एंड शॉकिंग ट्विस्ट के साथ। राइटर्स ये है candy को सुपरहिट बनाने वाले असली हीरो। और फिर जो डायरेक्टर साहब कैमरा के साथ वन टू का फोर और फोर टू का वन किए हैं वो बना देता है इस शो को 2021 की one of the best web series. मतलब कैमरा स्क्रीन पर राइट से लेफ्ट घूमता है, बस उन तीन चार सेकंड में पूरी कहानी ही पलट जाती है। अंधेरे में से कब क्या बाहर निकलेगा यू हैव नो आइडिया। आंखें दिमाग दोनों खुला रखना बॉस। तो यार मेरी तरफ से candy को पांच में से चार स्टार्स, एक स्टार तो मिलेगा कतई अनएक्सपेक्टेड क्लाइमेक्स वाले ट्विस्ट के लिए। दिमाग में बॉम्ब ब्लास्ट हो गया दोस्त, परफेक्ट एंडिंग। एक स्टार हीरो को विलन, विलन को हीरो, हर किसी पे शक कराने वाला नरेशन स्टाइल। ये है बड़ी मजेदार चीज, दिमाग भूल भुलैया में घूमता रहता है, नो फुर्सत या आराम। एक स्टार शो का जो काफी डिफरेंट कॉन्सेप्ट है उसके लिए, स्पेशली जो बेड टाइम स्टोरी से एक राक्षस को जिंदा किया गया है जिससे बचपन में हम सब डरते थे, वो कलाकारी है जबरदस्त। और एक स्टार सपोर्टिंग कास्ट वाले मजेदार कैरेक्टर्स और उनमें जान डालने वाले नाम नहीं काम पे फोकस करते हुए एक्टर्स उनके लिए। फैन हो जाओगे बॉस इन सब लोगों के। बात करूं नेगेटिव्स की तो हाफ स्टार कटेगा Richa Chadha as police officer, उस कैरेक्टर में लगती है थोड़ी अनकन्विंसिंग। नहीं एक्टिंग अच्छी है बट पुलिस की यूनिफॉर्म में जो उन्होंने किया वो है थोड़ा सा ओवर द टॉप। और हाफ स्टार कुछ बिना जरूरी साइड एंगल्स जो स्कूल स्टूडेंट पे बेस्ड हैं उसके लिए। काफी सीन्स इनके रिपीट भी होते हैं जो सीरीज को बेवजह कर देते हैं लंबा एंड स्लो। क्विक टिप मेरी ये है दैट इस हफ्ते candy को जरूर देखना, वादा करती हूँ asur लेवल का एंटरटेनमेंट महसूस होगा। एक नया अटेम्प्ट है इंडियन सिनेमा में and you should experience it. बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पर भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.